आजकल ना घर को और्गनाइज करना बहुत आसान हो गया है चाहे वो किचन हो बेडरूम हो लिविंग रूम हो कोई भी एरिया हो उसको हम और्गनाइज कर सकते हैं बहुत ही एजिली क्योंकि बहुत सारे और्गनाइजर्स आपको मिल जाएंगे अलग-अलग तरह के अलग- यह सोच कर कि काफी अच्छे होंगे लेकिन लेने के बाद मुझे काफी सारे उनके डिसद्वांटेज पता चले और वही मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी जो गलती मैंने की है उनको लेके पैसे वेस्ट करने की मैं चाहती हो कि आपके पैसे बिल्कुल भी वेस्ट ना ह लेकिन जब इसको लिया मैंने तब इसके जो हुक्स है वो इतने छोटे दिये है कि अगर आप कोई भी बड़ा आइटम इसमें बड़ा हैंडल वाला या फिर आप पैंस वगरे इसमें हैंग करना चाहे ना तो वो गिरने का उसमें डर रहता है जैसे कि मुझे यह और्गना इसको यूस करने के काफी टाइम के बाद मैंने रियलाइस किया कि इसके हुक्स एक्चुली में बहुत चोटे हैं इसने मेरा सामान यहां से कई बर गिर जाता है तो मैंने यहां से बड़ी-बड़ी चीजे हटा के जो छोटी-चोटी चीजे है ना उनको हैंक कर दिया है और इसके जो hooks है वो काफी बड़े हैं और इसमें आप बड़ी बड़ी चीज़े भी हैंग कर सकते हैं दुसरा ये बिलकुल भी sharp नहीं है जो इसके पहले मैंने organizer दिखाया था वो एकदम sharp है और बच्चों का या फिर आपका खुद का भी हाथ उसमें कट सकता है तो ये वाला organizer उसके comparison में काफी better है और इसमें आप बड़ी चीज़े भी हैंग कर सकते हैं प्लस इसके साथ आता है ये magic sticker जिसमें आपको बिना drill किये आप easily इसको कहीं भी use कर सकते हैं लेकिन जो दुसरा जो organizer है उसके साथ कोई sticker नहीं आया था मुझे अलग से sticker उसके लिए खरीदना पड़ा था ये stickers मैंने इसमें अलग से खरीद के लगाया है या फिर आप इसको drill करके nails वगरे लगा के use कर सकते हैं lazy susan या फिर rotating organizers काफी सारे आपको मिल जाएंगे लेकिन वो काफी costly रहते हैं तो थोड़े से अगर आपको reasonable चाहिए तो इस तरह के rotating आपको मिल जाएंगे जो trays रहते हैं यह अच्छा है इसमें आप छोटे मोटे सामान रख सकते हैं लेकिन अगर आप इसमें हैवी सामान रखेंगे तो इसको rotate करने में थोड़ी से मुश्किल होती है प्लास्टिक का है और थोड़ा-थोड़ा सा मुर जाता है यह देखिए दो तीन colors में अविलेबल है मेरे पस एक क्रीमिश का लगा है एक ब्लाक का लगा है लेकिन इसमें मैं छोटे मोटे सामान रख तीन ब्लाक जो मैंने आपको दिखाया वो ज्यादा कॉसली नहीं है 150 के रेंज में आपको मिल जाएगा कंपरेटिवली यह वाला जो ट्रांस्परेंट रोटेटिंग ट्रेय है यह क कुछ अगर आपको कॉसली चीजे मिलती है लेकिन अगर वो अच्छी कॉलिटी की है तो वो आपके काम आ सकती है लेकिन अगर बहुत सस्ती है और वो यूज में नहीं आ रही है तो आपके जो पैसे हैं वेस्ट हो जाएंगे वो चीजे आप यूज नहीं कर पाएंगे तो जो मैंने पहले दिखाया आपको रोटेटिंग ट्रेय आप उसे अपने ड्रेसिंग टेबल पर रख सकते हैं लिप्स्टिक्स वगरे मेकप का सामान रखने के लिए या फिर चोटी मोटी बॉटल रखने के लिए हेवी ड्यूटी के लिए चाहिए तो आपको बड़े-बड़े जास रखने हेवी जास रखने तो आप यह वाला ट्रांस्परेंट वाला लीजिए यह कॉमनली कई बार कई सारे लोगों ने बोला है कि यह जो रैक होता है ना यह कॉर्णर रैक है और यह मोस्ली सबको यह प्र इसे में इसे एक बॉक्स रखा हुआ है तो यह जादा शेक नहीं होता है अदर्वाइस यह थोड़ा सा शेक ही रहता है ऐसे में सिमिलर कॉर्णर ओर्गनाइजर में आप आप आइकिया का ले सकते हैं जो कि प्लास्टिका है और काफी अच्छा है तो यह मैटल के जो बास् यहां पर रख दिया है वायर्स वगरे एक साथ जो रहते है तो यहां पर मैं इसको थोड़ा से यूज कर ले क्योंकि यहां पर यह कम टच होता है किचिन में सामान अगर हम कुछ रखते हैं तो बार बार चीज़े यूज होती है कंपरिटिवली यह राउंड वाला जो है उ यूज करना चाते हैं तो यह आप कर सकते हैं जिसे मैंने इन दोनों को लिविंग रूम में ही रखा है यह थोड़ा सा बेटर है इसमें हैं और यह शार्प भी नहीं है तो इसको आप किचिन में भी यूज कर सकते हैं मैंने यहां पर कुछ सामान रखने के लिए लिविंग उपर से इसके जो end के जो हुक्स है उसमें आप कोई भी कप हैंग नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो छोटा भी कप हैंग करेंगे ना तो वो नीचे फ्लोर की तरफ या सर्फिस पे टच होगा तो जो चार हुक्स है वो आपके वेस्ट हो गए उपर के बचे कुछ चार से छे हुक् लेकिन जैसे जैसे आप साइट से कप निकालते जाएंगे ना तो यह गिरने का डर रहता है इसका बैलन्स ठीक नहीं है तो ऐसे वाले जो ऑर्गनाइजर से उसे अवाइट कीजिए प्लस यह आपका जो फिजिकल स्पेस है आपके काउंटर का या फिर आपके कैबिनेट का उसको भी यह पूरा उक्यूपाई कर लेंगे तो इससे बैटर है कि जो आप ऐसे और्गनाइजर लीजिए जिससे की आपके कपस भी अराम से होल्ड हो सकें यह वाले कप होल्डर मुच पेटर हैं पहले वाले से क्यूंकि यह उपर का जो कैबिनेट का स्पेस है वो दूसरे चीज़ों के लिए भी यूटिलाइस कर पाएंगे बुड़न यूटेंसिल्स दिखने में बहुत ज़्यादा सुन्दर लगते हैं यही सोच के मैंने यह वाला जो मसाला बॉक्से वो लिया था बहुत ही सुन्दर है यह दिखने में और इसमें काफी सारे आपको छ प्राइबल के सादा है रज्न ख्रासे में काफी है आपको इसे लहां नीचे में रखे है व गत्यान काफी साय नसाली डाल जालती कियो अधे டकी थी जलता है में पंगं सिर्ण कषकर पैड़ें को काफी साथ वाला नहीं करेंगे यह काफी है आपको से नीचे रखके ही कम्पैरिजन में यह स्म्पल वाले जो मसाले के बॉक्सेस मिलते ना वो बेटर है क्योंकि इसमें आपको मेंटेन करने के लिए के लिए साफसफाई के लिए एजी रहेगा और प्लस हलके भी है साइज में तो डेली यूज के लिए यह काफी पर्फेक्ट है काउंटर टॉप के सामन को और्गनाइज डखने के लिए मैंने ये वाला रैक खरीदा था और उसमें लिखा था कि ये फोल्डेबल रैक है लेकिन इसमें सिर्फ जो उपर का ये जो रैक है ना उपर वाला जो रैक है वो फोल्ड होता है अगर इसे आपको फोल्ड करके रखना है और कोई बड़ी बड़ी बॉटल के लिए उपर वाला आप चाहरे है कि इसे फोल्ड करेंगे तो आपको इसे रसी से बानना पड़ेगा अगर इसमें कोई होक नहीं दिया है तो ये फोल्डेबल रैक मेरे हिसाब से तो नहीं है दुसरा इसका बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये है कि अगर इसमें आपने दो बड़े जास रख दिये तो थर्ड जार के लिए बिल्कुल भी स्पेस नहीं बचेगा या फिर आप एकदम छोटी छोटी बॉटल्स या फिर जास रख सकते हैं बट जो छोटी बॉटल्स रहती है वो पीछे से गिरने का डर रहता है क्योंकि इसके पीछे बहुत बड़ा स्पेस दिया हुआ है अराम से बॉटल्स नहीं गिर सकती है तो आपको काफी ज्यादा क ज्यादा सामान रखने का स्पेस मिल जाएगा प्लस ये शेकी नहीं है दूसरा पीछे से इसमें सपोर्ट दिया हुआ है तो बॉटल्स अगर चोटी-चोटी बॉटल्स भी रखेंगे तो गिरेगी नहीं काच की बॉटल्स जो ऑईल की बॉटल्स होती है उसके लिए फोन सी ऑइल की बॉटल्स अच्छी होती है जिससे की लिकेज ना हो तो ये वाली बॉटल इसमें लिखा था कि ये लिकेज परोफ है लेकिन इसमें जितने बार भी यूज करो ना उतने बार ये उपर से यहां पर इसका जो ऑईल है वो आके सेटल हो जाता है और हमेशा ही इसा रहता है मतलब जितने बार आप यूज करेंगे उतने बार आपको इससे अच्छे से वाश करना पड़ेगा और जो स्टील के कंटेनर्स होते हैं ऑल के उसमें भी जबी भी आप यूज करेंगे अगर आपने उसे पोछा नहीं तो आपका जो बेस है वो ओल हो जाएगा इ इसमें अलग से अंदर में एक प्लास्टिक का होल्डर दिया गया है तो ऑईल अगर थोड़ा बहुत साइट से निकलेगा तो वो अंदर की तरफ जाएगा वो बाहर की तरफ बिल्कुल भी नहीं आएगा जैसे मैंने आपको पानी यहां पर पोर करके दिखाया है तो पानी लगाना है तो यह वाले छोटे कंटेनर्स अच्छे हैं यह मैं काफी सालों से यूज कर रही हूँ काफी अच्छे हैं इसमें से बिल्कुल भी लीकेज नहीं होता है आप ऑईल पोर करने के बाद भी ना देखेंगे तो इसके साइट से कभी भी ऑईल नहीं आता है इसलिए इसके नीचे कुछ भी नहीं रखती हूँ इसे मैं डिरेक्ली अपने वुड़न रैक में रख देती हूँ तो अगर आप ऑईल कंटेनर्स लेने की सोच रहे हैं तो स्टील के कंटेनर्स अवाइट कीजिए और आप ग्लास के ऐसे वाले ले सकते हैं यह जो बॉटल्स है यह यह होता है कि अगर इसमें आपने उपर तक फिल कर दिया है तो इसका जो लिट है वो बराबर से बन नहीं होता है और इसलिए फिर अगर आप इसमें शुगर पाउडर शुगर या फिर सॉल्ट रखेंगे तो इसमें मौश्च्च जाने का डर रहेगा I really hope आपको यह information काफी useful लगेगी और अगर आप कुछ चीजें लेने का बाई करने का सोच रहे हैं तो helpful रहेगा कि आप कुछ चीजें ऐसी हैं जो आप बिलकुल भी बाई मत कीजें और इससे ना आपके सिर पैसे waste होंगे तो I really hope आपको यह video useful लगेगा Thank you so much for watching